हालो स्टुडेंट्स वेलिकम टो आरेम इंगलिस क्लास्स आए आज एक्सरसाइज नंबर चार वी जो नाउन पर आधारित हैं इसका हम लोग जो है करेक्ट करते हैं गलत वाक दिया है पेपर में ऐसे आता है तो उसको आपको सही करना पड़ेगा और अगर आप नाउन के बा बाद सक्वाल करेंगे तो पूरा आपको समय में आ जाएगा देखते हैं आल दा प्लेयर्स वर इन हाई स्परिट इसमें गलती क्या है डायरेक्शन देख लिए करेक्ट दमिस्टेक्स यानि गलतियों को सही करो इफ हैनी यदि कोई हो इन फालॉइं निमलिखित वाक में य उच उच्छा में तो हाई इसपरिट में ये जोड़ा आत्म नई तो फ्रीट माने आत्म ढालेता है हाई स्परिटस वाने मूँचा उस्टा आप जोड देंगे तो बादक हो जाएगी नाउन की भी स्टेक्स हमेशा स्परिट में यह जूड़ा रहा था उस्ता कंग्रज़ लिए आवर सराउंडिंग इज एवफिल हमारा जो है पासपड़ों से बहुत यह फुल माने होता है सुन्दर तो यह सरी बहुत भेहाना कि भायानक भी होता है यह विंच ठीक है अवफिल ठीक है भाया व्यानक है तो सुन्दर नहीं इस तरह से अब कुल में लेकि आप गलती जला एक तो इसलिए इसके साथ लगाए में और अगला है पुलिस आज सराउंडेट लिए गहर को क्या किया तो इसमें जानते क्या गलती है पुलिस आपका हमें सब बहुबचन में प्रयोग होता है तो इसलिए हाइज नहीं लगेगा क्या लगेगा ठीक बस आगे देखते हैं तो इसमें जानते क्या गलती है अपना कपड़े कपड़े लिया और बिना हमें सूचना दिया स्थान को छोड़ दिया तो जानते गलती क्या है कि अब देखें क्लाथिंग में यस नहीं जुड़ता है क्लाथिंग में से सटा दिए तो पहणने कंपड़े का पहन पाहना कपड़ा दो फ्रम यस में जुड़ेगा कभी अच रहित जिरन यह संन हम वो अपने कपड़ा लिया और स्थान को बिना में से उचना दिया यह फिर आप क्लॉधिंग में नहीं आगर आप हटाना चाहिए तो पूरा क्लॉधिंग को हटा दीजिए आप यहां क्लॉधिज भी लिख सकते हों ठीक है दोनों सब्सक्राइब अपने क्लॉधिज माने होता क्लॉधिज में पूरा क्लॉधिंग अटाकर कर दीजिए सही हो जाए कैन वी रिलाई आंदीज इनफार्मेशन क्या हम इन सुचनाओं पर रिलाई मने होता भरोसा करना निरभर रहना निरभर रह सकते हैं तब यहां क्या दीज क्या है आपको बहुचन है गलती क्या इसमें पीसेज उसके बाद आफ लगा दिए तो पीसेज आफ लगा देंगे इनफार्मेशन क्याले तो दीज पीसेज आफ इनफार्मेशन मने इस इन सुचनाओं अपने आप पर पूचन हो जागा अगला देर वाज एलाट आफ मिस्टेक्स इन्योर एक्सरसाइज तुम्हारे ए बाद वाला करता बताता है प्लीज पे माई रिगार्ड टू यूर फारंस ठीक है तो इसमें क्या क्रिप्या अपने मातापिता से मेरी तरफ से रिगार्ड्स पेरिगार्स बने तो प्रडाम बोलना सुच कामना के सब्द बोल देना तो यह रिगार्ड में यह समीसा लगा रहा रहा था हैं तो पेरिगार्ड्स का जाता है रिगार्ड्स मनें होता हूंता है आदर परण जी सब्सक्राइब तो यह कह रहा है कि अठ्वाग के जो है कि इन दा इवेंट आप आटाइक मने आक्रमण के घटना में एवेंट वाने घटना भी होता खेल में था हमें हमें हथियार लेने के लिए Constitution के लिए इस जुड़ा रहे हैं टिक है बरिएंस होता है получится खुझा बिस्माने हो सद्ञार होता है ख़ां wr there is a lot of money in his account in the bank तो अगला वाक की जो है आपका जो है there is money है lot of money lot of money माने धेर सारा धन ध्यान देना की ठीक है lot of नहीं a lot of इस सब्द है correct word क्या है a lot of a lot of माने धेर सारा money माने धन आगे सब कुछ होई है तो lot of नहीं a lot of होता है यह तो lot of होता है तो तब उसके साथ countable noun लिखा जाता है तो uncountable noun है तो इसलिए a lot of ही सही रहेगा a lot of माने धेर सारा we must set a good example for our our spring to follow ठीक है तब यहां जानते क्या गलती है गलती यह है कि आफ spring माने होता संताम ठीक तो संताम there is a lot of we must हाँ तो संतान की अंग्रेजी में यह यह नहीं लाता है offering की ओल कहा जाता है PR ing ना की यह सटा दीजी आपको बाकर correct हो जाएगा और बाकी कोई गलती नहीं है अगला है हाँ the scenery of customer पहली बात scenery का बचन नहीं बनता तो आप why कर दिजिए the scenery of customer जब एक बचन में ही प्रियूग होता तो इसके साथ बर्भी इज लगी गया ठीक तो the scenery of customer is very charming most important sentence है the surrounding of my house are pleasant मेरे घर का पासपरोस बहुत pleasant one है सुखद है तो सिद्धिस बात पासपरोस के लिए surroundings होता है पासपरोस के बाता है यस जोड़ देंगे आफ surroundings में of my house are pleasant सब कुछ एकदम सही है क्योंकि surroundings साथ बहुचन के बर भी लगती है भी सही है पीछे आपको बताया गया अगला आपका है he took a great pain to support his family वह अपने परिवार के support करने के लिए अतधिक तकलिफ क्या कि वह तो यहां क्या है कि to support his family इस वाक में पेन नहीं पेंज रहेगा ठीक है क्योंकि पेन का प्रियोग जो है एक बचन और बबचन दोनों मोता को किताब में excellent मिल जाएगा rule number 12 देखेंगे तो कि पेन कारत तात पर कस्ट ऑपरेत दोनों होता है इसका singular plural दोनों में प्रियोग होता है तो great pains होता है much pains होता है आत्यदी कस्ट तो great yam much के साथ आप इतना ध्यान दे दिजिए मतलब great yam much के साथ pains रहेगा pain नहीं रहेगा ठीक है उठाए गया अगला है I bought the house with its equipment मैं घोड़ा को खरीद लिया equipment कहा जाता है न के equipment's equipment noun है तो उसमें यस नहीं ज़िए जाएगा equipment बनाता समान साथ समान मैं घोड़ो के साथ समान सहित खरीद लिया मतलब इतना भी ठीक है तो साथ समान होता है जो गोड़े के लिए युज की जाता है आगे लगाया जाता है लगाम कितना तो वो सभी सभी खरीद लिए तो इस एक्विपमेंट में यास नहीं जोड़ता इतना जाएं समग्री से इस वाट कॉस्ट्ली फरनेचर तो वह क्यमती फरनेचर खरीद आप है फरनेचर में यस नहीं जूड़ता है तो आप इसमें आराम से यह सटा दिजी बात खरीच चुका है तो आगे हैं एक पाइक आफ हाउंड अटाइक दा हर्ड आफ सीप एंड किल्ड फ्यू पाइक आफ हाउंड हाउंड देखिए हाउंड में यह जोड़ देंगे यहां हाउंड मने होता है हर्म में सिकारी कondere का समु ओपना हैं हम इता खया पाइक बखते के सकारी को समू आटक होँग में साजी जुड़ देखिए हाउंड कमन करने हैं और मार भी दिए तो यहेंड हाउंड में में स्यूर्ण का समुड चुका पाइक फेसे पात तर्वर जोड़ देख बी कि दीज न्यूज है डिस्टर्ब दपीस आफ माई मॉंड तो अब देखिए न्यूज का प्रयोग हमें से एक बचन वहता है तो है भटके हैज हो जाएगा आगे सब कुछ वही है ठीक तो दी और एक बात है और ध्यान देना कि न्यूज है हमेशा एक बचन होता है एक बचन क फैसे ऐसा नहीं लगता है कि उसके पास कुछ दिमाग कई देंगा और गल्स हेर उसके बाल काले हो गया है ठीक है तो सीदी बात है है यूज है पूरे बाल की बात के जा रहा है और भूरा या पक जाना ग्रेमिस वासे भूरा होता है तो पक जाने पिचाने के लिए हैब का हैज करदी है इस हेर हैसे होगा पूरे बालों की बात कि चाया तो हीर में हम नहीं जोडते हैं और उस साज कार नहीं कि बढ़ हुड करते हैं The son of Mr. Browns, Brown is a famous sergeant Mr. Browns का, फुत्र जो एक प्रसिद्ध सारजन है सलच किस्ट चका, तो यहां जानते क्या गलती है, The son of Mr. Browns, Browns मुसे यह सटा दीजिए Mr. Browns खाली का जीए, ठीक है, क्योंकि भाए काकि अंग्रेजिजी उसके पहले आफ लगा है तो बाद में यह फोस्ट लिखना बेकूफाना है थीक है तो दसना आफ मेंस्टर ब्राउन इसकत न कर देना इसे फेमस सार्जन एक प्रसिद सार्जन है तो आई होफ समझ में आगए ऐसी यूच्फुल वीडियो पाने के लिए चैनल को सब्स्राइब करके घंटी दबाके रखें ताकि समय से वीडिय करके अदों आखिए यह वीडियो putting upैacles है थांक्स वह वस्टी पर करें अलूंग आजा से चेल्धि फोड़ाद है झाल झाल